आज हमारे एक बहुत स्पेशल फ्रेंड आये हैं काफी दो से सल्तानपुर लोधी गुरुवाली दर्ती वाई-गुरुवती दर्ती से आये हैं उन्होंने का प्लैन है कि ब्रीडिंग कव परपसे वो काफी लगबक पहले तांटीन-चार मन्थ से कोई डॉग ढूण रहे हैं और उनके यही है कि हम फर्स टाइम ओनर हैं यह ब्रीड कैसे है तो पंजाब में मैं फ्रेंड अमेरिकन बुली की डिमांड बहुत पसंदीदा गिया जाता है क्योंकि कॉम्पेक साइज में अच्छा वाच डॉग अच्छा गाड डॉग और फैमिली के साथ फैमिली की तरह बच्छों के साथ बच्चों की तरह बुड़े बजर्गों के साथ बुड़े बजर्गों की तरह और अगर स्तैंजर आता है तो उसर पर पुरावे करचता वरस्ता भी है तो अमेरिकन बुली मैं आपको इस अब बूली काफी बड़ी family है इसे बहुत sizes आते हैं, micro, pocket, standard, Excel, अवले, ऐसे हैं, but, जरतर famous, जरतर जो अभी का trend चल रहा है, वो standard pocket में चल रहा है, क्योंकि micro की range टोड़ी सी उपर चली जाती है, जो कि आपको 50, 70, 80,000 लाग से शुरू होता है, वैसे तीन-चार लाग तक भी चला जाता है बट स्टेंडड आपको एक नॉर्मली 15-20 के बीच मिल जाएगा जो पॉकेट कहलो वो थोड़ा 20-25 के बीच मिल जाएगा इसमें इसका प्राइज जो होता है हमेशा बॉडी स्टक्चर बॉडी कलर मार्किंग स्पेशली आंखों क कलर के उपर निर्पर करता है हां मदर फाइदर जरूर प्ले करते हैं रोल बट मैं एंड आफ दी डे यही कहूंगा में फ्रेंड जो अमेरिकन बॉली ब्रीड है नॉट आपका एफर लगता है वो ब्रीडर नहीं कर पाएगा ब्रीडर आपको एक तंद्रूस्त हैवी बच अचा देगा बट उसको बनाना मंटेन रखना आप पनिर पर है मैं फ्रेंड कैसे आप उसको बनाते हो अगर वह फीमेल है तो ओवरवेट नहीं होनी चाहिए अच्छा फिट डॉग होना चाहिए ताह कि जब भी आप मेटिंग करो तो कोई कोई डॉक्टर साब यह न कह दे इसको छोड़ देंगे फेस आफ कर लेंगे तो यह ब्रीड चल नहीं पाएगी जैसे बहुत सारी ब्रीडें हर साल दो तीन साल आती रहती है तो उसके बाद ख़तम हो जाती है लेकिन जो पिछले तीन-चार सालों थे मेरिकन बुली ने अपना दबदबा बनाया है और उसक पिछल भी विखती है तो हमेशा वह ब्रीड चूस कीजिए जिसकी फीमेल भी विखें वट रफीट अगें अमेरिकन बुली और अमेरिकन पिट बुल कहलो जहां वह अलग चीज ओती है पिट बुल एक अलग चीज है और लुक लाइट दोनों सेम है लेकिन जो प्रफेशन जहां तक कि 10-12 साल के बच्चे भी इसको लेकर गए उससे कम एज के बच्चे भी लेकर गए हैं जो आज एक बहुत बढ़िया उंदा डॉग बने हुए और कोई कमपलेंट नहीं है पेरेंट्स की तरब से तो फ्रेंड्स आइए उनसे मिलते हैं वह पपी लेकर आए हैं और थोड़ी उस ब्रीड के बारे में आपको बताते हैं कि होप आपको यह अच्छा लगा और आप भी अगर थोड़ा सा भी चॉइंस है आपका ब्रीडिंग में यह मेरे दो स्क्राइबर हैं सर कहां से आए आप सुल्तान पर से क्या नाम है सर आपका कैसे प्राइन बना आपका यह लेने का ब्रीड बहुत अच्छी लगी देखने में बहुत अच्छी है गर्में रखने वाला डॉग है फ्रेंट्स मैं इनको बताओं इनका प्लैन है ब्रीडिंग परपस से आप यह फीमेल ले रहे हैं इसका क्या बाडिवेड चेक किया सर ह लेवन केजी राउंड त्री मांथ जैना तीन वेक्सिनेशन हो चुके हैं और इनको किसी ने बता दिया कि अगर आप ब्रेडिंग स्टार्ट करना चाहते हो तो लेब्रे से करो लेकिन यह मेरे पास आए मैंने इनको सजेस्ट किया कि हां आप कर सकते हो देखो हर स्टेट मे हर एक ब्रीड का एक अलग-अलग होता है कि वहां कौन सी जादा पसंद की जाती है लेकिन अगर मैं पंजाब की वात करूं तो बुली जादा बैटर है जादा बढ़िया माने जाते हैं लेब्रे से और उसी ब्रीड से स्टार्ट करना चाहिए जिस ब्रीड की फीमेल भी आ गई एक मेल आ गया तो बहुत मुश्किल हो जाता है तो फिर मैंने इनको बताया कि क्या-क्या डिफरेंस है तो इनको फाइनली यह पसंद आया तो यह भी हमारे फार्म में गए थे यहां से कुछ कितना 20 किलोमेटर पड़ गया कितना तो वहां जाकर जाते ही पसंद आ गई क्योंकि हमने इनको जो फोटो दिखाई थी ना उससे बैट रहा है यह तो फोटने में बहुत अच्छी है क्या नाम है क्या नाम बताया शेडो लो फ्रेंट यह शेडो जा रही है अभी सुल्तान पॉर लोधी अमेरिकन बुली त्री मंथ और बहुत सारे फ्रेंड यह भी है और इनका भी यह क्वाशन था कि अगर हम ब्राउन कलर की फीमेल लेंगे तो क्या वो ब्लू कलर के बच्चे आ सकते हैं फ्रेंड हां बिलकुल आ सकते हैं और अगर आप इस फीमेल को मेल के साथ मेटिंग करवा होगे ब्राउन ब्राउन से छोड़कर मान लिए कि अगर अगरे जी फेलकम यू थैंक यू ओके बाए अगरे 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 वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले देखने के लिए अपने फेवरेट शोशल मीडिय नेटवर्क साइट्स पर भोला शोला चैनल को लाइक शेर सब्सक्राइब और फॉलो करें अपने दोस्तों पडोसियों पैट लवर्स के साथ हमारे वीडियो और चैनल संबंदित जानकारी को सांजा करें